जो इन दोनों को सूपर हुमन बनाता है कम से कम कॉमिक्स और मुवीज में तो बनाता ही है लेकिन रेल लाइफ में तो आज तक ऐसा नहीं हुआ येगर रेडियेशन के डेली लाइफ में बहुत से यूज़ेज हैं जिने हम आज के इस वीडियो में लेखने वाले हैं क्या आपको याद है कि न्यूकलियस सभी आइटम्स के ठीक सेंटर में होता है पेल तो अन्स्टेबल न्यूकलियाई अलफा पार्टिकल्स, बीटा पार्टिकल्स, न्यूट्रॉन्स और इलेक्ट्रमेगनेटिक रेडियेशन के रूप में गामा रेज एमिट करते रहते हैं वैसे रेडियेशन की डीटेल स्टेडी के लिए आपको हमारा ये वीडियो जरूर देखना चाहिए आईए अब हम रेडियेशन के अलग-अलग यूजिस डिसकस करते हैं सबसे पहले गामा रेडियेशन रेडियो थेरेपी में इसका इस्तिमाल कैंसर की ट्रीटमेंट के लिए किया जाता है रेडियो थेरेपी में बॉड़ी की कैंसर एफेक्टिड एरिया को गामा रेडियेशन से एक्स्पोज करते हैं Radiation cancer cells का DNA damage करके उन्हें फैलने से रोकता है या मार देता है और फिर dead cancer cells छोटे टुकणों में बंटके शरीर से बाहर निकल जाती है अभी बताएगा स्टेप्स में radiotherapy के जरीए cancer cells को मारना इतना easy और fast task नहीं है Radiotherapy के जरीए उन tissues को भी खत्म किया जा सकता है जो हमारी body के लिए useful नहीं है उधारन के लिए over active thyroid gland skate treatment के लिए भी radiotherapy की जाती है thyroid gland से बड़ी मात्रा में thyroxin निकलने पर घबराहट, चिंता और थकान जैसी समस्याइं पनपती है Radiotherapy की मदद से thyroid gland की कुछ cells को मारके thyroxin के production को कम किया जा सकता है Surgery के लिए beta और gamma radiation का इस्तिमाल traces की तरह भी किया जाता है इसमें body के भीतर थोड़ी मात्रा में radioactive material inject किया जाता है और फिर radiographer खास equipments की मदद से injected radioactive materials को trace करता है Body के आरपार निकल जाने के कारण बीटा और gamma radiation को detect किया जा सकता है लेकि नियाद रहे, alpha rays के साथ ऐसा नहीं है वो किसी सामान ने paper से जादा मोटी sheet को भेद नहीं सकती Barium mills या barium animas इस तरह इस्तिमाल किये जाने वाले radiation के common examples है Smoke detectors लगातार alpha particles submit करते हैं जिनने sensors detect करके circuit में current produce करते हैं बीच में smoke particles के आने पर detector तक alpha particles नहीं पहुच पाते और alarm बच जाता है Gamma radiation का इस्तिमाल hospital equipments को sterilize करने के लिए तो किया ही जाता है इसके अलावा इसका इस्तिमाल packaged food की self life बढ़ाने के लिए food packaging से पहले bacteria और दूसरे कीडे मकॉणों को मारने के लिए भी किया जाता है अलग-अलग तरह के radiation और उनसे संबंदित खत्रों के बारे में जानने के लिए आप हमारा ये वीडियो ज़रूर देखें तो इस वीडियो में हमने radiation के कुछ uses के बारे में जाना वैसे तो radiation के कई uses और भी है लेकिन unfortunately ये हमें superhuman नहीं बना सकते ओके? झाल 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 झाल